Hello दोसो, Great Smasher's मैं आपका स्वागत है इस वीडियो में हम डिस्स करने जा रहे है How to create the binary search trees Binary search trees, data structure का important part है और इवन अगर हम बात करें competitive exams की या फिर आपके college या university level के exams की तो यह बहुत ही important topic है तो गाईस फटाफट से वीडियो को like कर दें चैनल को subscribe करेंगे तक आपने नहीं किया and please press the bell button ताकि आपको सारी latest notifications मिलती रहे तो start करते है creation of binary search tree यहाँ पर मारे पास क्या दियो ही है keys दियो ही है, data भी कह सकते हो, आप keys भी बोल सकते हो इस key को लेके मेरे को क्या बनाना है binary search tree जो है वो बनाना है तो सबसे पहला point मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि binary search trees actual में बनाना क्यों है या hack actual में तो binary trees के बारे में हमने already discuss किया हुआ है binary trees का मतलब क्या है जहाँ पर हर एक node के minimum 0 child या फिर 1 child या फिर 2 child simple सा भंड है binary trees का या तो 0 child या 1 child या 2 child लेकिन binary trees में कोई भी और नहीं है कोई भी एक systematic way नहीं है आप कैसे भी बना सकते हो let's see अगर मेरे पास पहला element है 4 2, आप next 3 6 को यहाँ डाल दो, 7 को यहाँ डाल दो 8 को यहाँ डाल दो, 9 को यहाँ डाल दो कैसे भी मतलब आप कोई भी order follow कर सकते हो और normal way से आपको क्या बनाना है binary search tree बनाना है तो या तो 2 child हो, या 1 child हो या 0 child हो, simple जाखन है binary tree का, अब मैंने binary tree को बना दिया, data को store कर दिया अब data को store करने के बाद obviously मेरे को क्या करना है, उसको search करना है, तो अगर मैं data को proper order से डालूंगा ही नहीं तो उसको search करने में भी obviously problem आएगी, तो यही problem है binary trees के अंदर obviously अगर कोई systematic order ही नहीं है तो जब भी आप search करोगे तो on and average आपको order of n time लगाना पड़ेगा अगर आप pre-order traversal करते हो post-order traversal करते हो या in order traversal करते हो तो आपको order of n time लगाना पड़ेगा element को search करने के लिए which is equivalent to linear search post-order, pre-order और in order क्या होता है, इसके उपर मैंने already video बनाई हुए जिसमें बहुत अच्छे से मैंने shortcut के साथ आपको बताया हुए है कि pre-order, post-order और in order किसी भी tree का, चाहे complex से complex हो कैसे निकालते है, और उसका link जो है, वो description box में दिया हुए है आप एक बर वो video भी जुरू चेक कर लें ताकि आपको ये वला portion भी जो है, वो complete हो जाए, तो यहाँ पर हम आ रहे है binary search tree पे, तो binary search tree में क्या कर दिया, binary tree तो वही है मतलब property तो वही है या तो 0 child, 1 child या 2 child लेकिन बीच में क्या लगा दिया, search search का मतलब क्या है, कि अगर मैं orders के साथ, अगर मैं कोई systematic way से data डालूँगा, तो search करना भी असान होगा तो वही हम यहाँ पे discuss करने जा रहे है कि binary search tree actual में किस order में, किस systematic way में डालती है तो let's say, अगर ये मेरा root element है, ये मेरा left sub tree या left element है और ये मेरा right element है तो binary search tree का कहती है कि left वाला जो element है वो क्या होना चाहिए, less than the root element, जो भी left में आप डालोगे, वो root से छोटा होना चाहिए, और जो भी right में आप डालोगे, वो root से बड़ा होना चाहिए बस ये concept है, simple binary search tree का, तो इसमें confuse मत होना कि heap tree और min heap या max heap या max heap ये होते हैं, नई min heap और max heap में क्या होता है, let's see अगर मेरे को max heap बनाना है 10, 8 7, ये क्या है, ये भी एक max heap है max heap का मतलब क्या है, कि root element पे सबसे बड़ा element होना चाहिए, लेकिन left और right का कोई fundा नहीं है, तो वही यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे left side में चोटा होना चाहिए, और right side में element root से बड़ा होना चाहिए, तो ये point आपको ध्यान में रखना है, और आप कोई भी binary tree जो है, या binary search tree जो है आप design कर सकते हो, next point यहाँ पे आता है, अगर in case element या keys बराबर हो, although ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जितनी भी आपको keys दी होंगी, वो बराबर नहीं होती reason उसका क्या है, जैसे हम database में पढ़ते हैं, कि हमारा data जो है, वो hard disk में store है कहीं पे भी आप लेलो, कोई भी आप volatile है, in volatile memory लेलो, वहाँ पे मारे पास data store है, अब उस data के corresponding, जो key values है, जो unique values है, जिनके corresponding हम data को search करते हैं, जैसे student के point उसे बात करें, तो registration number एक key value है, तो हम generally, जो है, जो key values होती है, वो हम store करते है binary search trees के अंदर, तो obviously key values जो है, वो equal नहीं होती, लेकिन, अगर आपको equal दे भी दे, तो कोई problem नहीं है, आप left side में भी equal रख सकते हो, या फिर आप right side में equal element रख सकते हो, let's say, अगर मैं 10 यहाँ पे रख रहा हूँ, तो छोटा होना चीज़, छोटे का मतलब 8 यहाँ पे होगा, बड़ा element मतलब 11, 12, 13, आप कोई भी element डाल सकते हो, लेकिन, अगर let's suppose, यहाँ पे मैं 10 डाल ले, तो क्या मैं ऐसे 10 डाल सकता हूँ, yes, आप left side में या तो equal डाल सकते हो, या फिर right side में आप equal डाल सकते हो, अगर आप left side में equal डाल रहे हो, it is known as नहीं कि एक element को insert किया, आपने left bias, दूसरे को right bias, नहीं, या तो आपको question में दिया होगा, कि in case अगर elements बीच में कोई equal है, तो आप left biased method यूज करो, मतलब left side में आप equal रखो, या फिर right biased जो है, वो यूज करो, मतलब right side में equal element को रखो, लेकिन दोनों में से कोई भी एक search करना है, लेकिन आपको मैं बता देता हूँ कि 90 क्या 95% portion में आपको ये unique keys ही आपको देंगे, तो बस उसमें याद रखना, कि root से छोटा left side में, और root से बड़ा element right side में, तो अब start करते हैं यहाँ पर, सबसे पहला element है मेरे पास ही है, सबसे पहली key कौन सी है, 4, तो 4 मेरा यहाँ पर मैंने simple draw कर दिया, next है 2, अब 2 4 से छोटा है, तो मैंने क्या किया, यहाँ पर draw कर दिया, next 3, अब देखो 3 4 से छोटा है, लेकिन 2 से बड़ा है, तो अगर आप इसका छोटा सा portion भी देखोगे ना, तो वो भी binary search tree को follow करेगा ही करेगा, next आज़ आज़ा 6 पे, अब देखो 6 4 से बड़ा है, तो आप 6 इसके right में draw करो, next 5, अब 5 देखो 4 से बड़ा है, 6 से छोटा है, तो यानि 6 के यह left में आपका 5, 7 7 देखो 4 से बड़ा है, मतलब 6, 6 से बड़ा है, yes, तो 6 से बड़ा है, मतलब 7 आपका यहाँ पे draw, next one, 1 देखो 4 से छोटा है, next वो नसा 2, 2 से भी छोटा है, तो यानि इस तरीके से आप draw करो, तो यह आपका बन गया binary search tree, तो यह balanced भी है, balanced मतलब कि proper levels जो है, वो हमारे पास full भी होते जा रहे, बड़ ऐसा कोई जरूरी नहीं है, कि हमेशा binary search tree balanced ही रहेगा, वो हम next video में discuss करेंगे, यहाँ पे हमने जो main point discuss करने है, सबसे पहला important point है, कि आगर मैं binary search tree बना रहा हूँ, यहाँ पे, तो binary search tree में सबसे पहला important, वो है याद रखना, कि जितने भी हमारा least element होगा, जो भी binary search tree में least element होगा, अगर आप left side पे जाते जाओगे, जितना भी, जो भी आपको left side में बिल्कुल जाते जाओ, left side में, बिल्कुल last element आपको कौन सा मिलेगा, सबसे छोटा element मिलेगा, और right side में अगर आप जाते जाओगे, तो जो last element आपको मिलेगा, right side में, वो उस key का, मतलब जो भी आपको keys दी है, उनमें से सबसे बड़ा element होगा, यह दो point याद रखना, तीसरा जो important point है, that is in order अगर आप binary search tree का, किसी भी binary search tree का in order चेक करते हो, तो वो हमेशा एक sorted array आपको देगा, तो इससे आपको पता लग जाएगा कि हाँ, आपने binary search tree properly draw किया है, अब in order हम कैसे चेक करते हैं, मैंने आपको पहली बता है कि link description box में दिया हुआ shortcut method, लेकिन फिर भी मैं एक बार repeat कर देता हूँ, method क्या कहता है हर एक child के दो node बना दो, हर एक child के, मलब हर एक node के दो child बना दो, मलब जिसके है उसके तो कोई दिक्कत नहीं है, तो leaf के तो obviously कोई child नहीं होते हैं, लेकिन हमने dummy create कर दिये, वो dummy हमने क्यों create किये, हम check करते है in order, in order में क्या होता है कि जब भी हम किसी भी node के उपर दूसरी बार reach करेंगे, दूसरी बार पहुंचेंगे, वो उसका in order होता है, तो देखो, यहां से journey start करते है सबसे पहला 4, 4 देखो first time आया, 2 first time आया, 1 first time आया, अब देखो यहां से मैं गूम रहा हूँ, इस node से मैं गूम रहा हूँ, तो जैसी मैं गूमा 1 पे दूसरी बार पहुंच गया, मतलब आप 1 को सबसे पहले लिख लो अब देखो, 1 पे तीसरी बार पहुंच गये, पहले यहां पहुंचे, दूसरी बार तीसरी बार अब देखो 2 पे दूसरी बार पहुंचे पहले यहां थे अब यहां पे तो 2 यहां पे लिख दो 3 पे 1st टाइम पहुंचे है यह देखो गूमके 3 पे दूसरी बार आगे तो दूसरी बार यहां पे लिख दो यह 3rd टाइम आगे यह देखो 2 पे अब 3rd टाइम आगे, वाँ, 4, 4 पे पहले हम आए थे, अब दुबारा फिर आगे, तो 4 आगे आपका, next देखो, 6, 6 पे 1st time पहुंचे है, 5 पे भी 1st time पहुंचे है, यह देखो, गूम के 5 पे दूसरी बार आगे, तो 5 आपका लिखते हो, जब भी दूसरी बार पहुंच रहे हो, वो आपका in order होता है, अब देखो, गूम के हम तीसरी बार पहुंचे है, जब तीसरी बार लिखते हो, that is a post order, पहली बार होता है, pre order, लेकिन हम सिरफ in order के उपर concentrate कर रहे है, next, 6, 6 पे पहले यहाँ पहुंचे थे, अब दुबारा गूम के यहाँ पहुंच गे, second time, 7 पे first time, 7 पे second time, औ 7 पे third time, तो यह मेरा जो है, वो traversal पूरा हो गया, तो देखो, यहाँ पे in order आपका क्या है, sorted area, ascending order में आपके पास यहाँ पे area का, बहुत important point है, in order of a binary search tree is always what a sorted, और जो बिलकुल last में element होगा, left side में, वो आपका सबसे least element होगा, right side में जो बिलकुल last पे element होगा, that is always your biggest और largest element और second point आपका, in order से related, अब यहाँ पे अगर हम last point की बात करें, तो height of a binary search tree, तो अगर हम average case की बात करें, average case मतलब कि जहाँ पे balanced तरीके से काम कर रहे है, balanced तरीके से मतलब कि levels जो है, वो मेरे properly fill हो रहे है, तो obviously binary tree जो है, अगर हम average case की बात करें, तो height कितनी होती है, log n, तो obviously element क अगर आप search करोगे किसी भी element को, तो आपको maximum time कितना लगेगा, height के बराबर लगेगा, let's see अगर आप 7 को search कर रहे हो, तो देखो what is the height, 1, 2, तो height आपकी कितनी बननी, 2, तो देखो कितनी element हो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो log 7, log 7 की अगर आप base value उठाऊगे, क्योंकि log 7 is 2.8 something, तो obviously यहापे अगर आप lower value उठाऊगे, तो value के आगी आपकी 2, लेकिन यह average case की बात कर रहे है, so these are the main points related to the binary search tree, thank you.